नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को 27 मार्च को चाईबासा एमपी एमएलए कोर्ट ने तलब किया है। उन्हें कोर्ट की ओर से नोटिस जारी किया गया है। कोर्ट ने उन्हें 27 मार्च को सशरीर हाजिर होने को कहा है। शनिवार को एमपी एमएलए कोर्ट के जस्टिस ऋषि कुमार ने राहुल गांधी की गैर जमानती वारंट से राहत देने वाली याचिका को खारिज कर दिया है। अमित शाह पर विवादित टिप्पणी को लेकर राहुल गांधी को नोटिस जारी किया गया है। मामला छह साल पुराना है। यह याचिका भाजपा नेता प्रताप कटियार ने 2018 में दायर की थी। चाईबासा के मुख्य न्यायाधीश दंडाधिकारी की अदालत में एक याचिका दायर की गई थी। इसमें राहुल पर होम मिनिस्टर अमित शाह को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी करने का आरोप था। एडवोकेट केशव प्रसाद ने बताया, अप्रैल 2022 में कोर्ट ने जमानती वारंट जारी किया था, लेकिन वह नहीं आए। फिर इस साल 27 फरवरी को गैर जमानती वारंट जारी किया गया। इस पर राहुल ने अपने वकील के माध्यम से उन्हें पेशी में छूट देने का आग्रह किया था, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया है, जिसके बाद उन्हें सशरीर हाजिर होने का आदेश दिया है। मामला साल 2018 का है। उस दौरान चाईबासा में हुए कांग्रेस के अधिवेशन में राहुल ने कहा था कि भाजपा में कोई भी हत्यारा राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है। उस वक्त भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर वर्तमान गृह मंत्री अमित शाह थे। राहुल की इस बयानबाजी के खिलाफ भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रताप कटियार ने चाईबासा के सीजीएम कोर्ट में केस दर्ज कराया था। चाईबासा में दायर मामले को सुनवाई के लिए रांची के एमपी एमएलए कोर्ट में ट्रांसफर किया गया था। बाद में चाईबासा में एमपी एमएलए कोर्ट शुरू होने के बाद इसे फिर से चाईबासा ट्रांसफर कर दिया गया था। यहीं सुनवाई के दौरान राहुल गांधी की ओर से दायर याचिका को जस्टिस ऋषि कुमार ने खारिज करते हुए हाजिर होने का नोटिस दिया है। राहुल गांधी के खिलाफ झारखंड में तीन मामले चल रहे हैं। पहला मामला नवीन झा का है। उन्होंने रांची की निचली अदालत में अमित शाह पर की गई आपत्तिजनक टिप्पणी के खिलाफ मुकदमा दायर किया है। अमित शाह के मामले में एक और मुकदमा भाजपा नेता प्रताप कुमार ने चाईबासा कोर्ट में दायर किया। चाईबासा कोर्ट ने जमानती वारंट भी जारी किया था, जिसे रद्द करने के लिए राहुल गांधी ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद निचली अदालत के फैसले पर अमल करने को कहा था। तीसरा मामला साल 2019 का है, जिसमें लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान रांची के मोराबादी मैदान में राहुल गांधी की सभा हुई थी। यहां भी उन्होंने आपत्तिजनक टिप्पणी की थी।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।